ये अव्यत् इशारे, समय की समेपता परमान अव्यत् फरिष्टा बनो, नमबर 26, अपनी सब जिम्मेवारियों का बोज बाप को देकर, आप डबल आई सिती में फरिष्टे की दुनिया में रमन करते रहो, फरिष्टों की दुनिया में रहने से बहुत ही हलकापन अनुभव होगा, जैसे की शुक्षम वतन को ही स्थूल वतन में बसा दिया है, जब स्थूल वतन और शुक्षम में अंतर नहीं रहेगा, तब यह व्यक्त देश जैसे अव्यक्त देश बन जाएगा, फिर सम्पोन्ता के समेप आ जाएंगे, ओम शांति